तो दोस्तों ये वीडियो बनाने से पहले मैंने रिसर्च किया था जिससे मैं मुझे समझ आया कि दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड किया था कि म्यूचुअल वैल्यू, बिकॉज आपको पता है Chris bumstead अभी इस टाइम के वर्ल्ड के सबसे बेस्ट एथलीट है, बेस्ट बॉडी। ऑलराइट गाइस, तो first of all Chris Bumstead ने isn valier को क्यों छोड़ा? तो दोस्तों एक ऐसा बंदा जो कि खुद ओलंपिया का खिलाड़ी है, अपने करियर के पीक पे चल रहा है एंड अपने एक ऐसे क्लाइंट को ट्रेन कर रहा है जो कि 3 टाइम्स मिस्टर ओलंपिया चैंपियन है क्लासिक डिवीजन का। तो दोस्तों आपको तो पता है कि जब कंपटीशन नज़दीक आता है खुद पे ही ध्यान रखना कितना इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि लो कार्ब में होते हैं, अपना जो मूड होता है वो ऑफ होता है, उसके बाद इरिटेटिंग मूड भी हो जाता है, बहुत सारी दिक्कतें आती है, लो एनर्जी रहती है। उसके बाद अपने क्लाइंट के लिए प्लान बनाना एंड उसके बॉडी पे एग्जीक्यूट करना। अगर उसके बॉडी में कुछ दिक्कतें आ रही है, जैसे कि अगर उसकी बॉडी फ्लैट हो रही है बार बार, तो कौन सी चीज़ें इंट्रोड्यूस करना, उसके बॉडी पे एक्सपेरिमेंट करना and after all hundred percent output लाना, मुझे लगता है बहुत मुश्किल बात है। एंड ये बात कंसिस्टेंटली isn valier ने 3 सालों तक Chris bumstead के साथ की एंड Chris bumstead को जिताया। आपको पता है कि पीक वीक में बंदा कितना स्ट्रेस रहता है, लो एनर्जी रहती है। मोस्ट ओलंपिया के लिए 9 टू 10 वीक्स बचे एंड अभी इस सिचुएशन में isn valier and Chris Bumstead ने म्यूचुअली आके डिसाइड किया कि वो अभी साथ में कोचिंग नहीं करेंगे। तो डेफिनेटली Chris bumstead के सामने एक हार्डेस्ट सवाल आया होगा कुछ दिन पहले या फिर कुछ वीक्स पहले, जैसे कि वो और hany rambod Arnold स्पोर्ट के दौरान मिले थे एंड उनके बीच में कॉन्वर्सेशन हुई थी। तो Chris bumstead ने उनको बहुत सारी बातें पूछी थी and Chris Bumstead already impress हुए थे उनसे। तो डेफिनेटली अभी इस टाइम पे Chris bumstead को एक वर्ल्ड का सबसे बेस्ट कोच चाहिए होगा, बिकॉज 10 वीक्स बचे, अभी उनका कट डाउन का प्रेप बचा है एंड डेफिनेटली इस टाइम बहुत ज़्यादा इनॉर्मस एंड मैसिव चेंजेस होते हैं बॉडी में, जो कि पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है एक डिफेंडिंग ओलंपिया चैंपियन के लिए। तो इस टाइम के लिए कौन अच्छी तरीके से ट्रेन करेगा, आप जल्दी अपने बॉडी को कौन जानेगा। तो guys there is only one name, that is Hany Rambod. Hany Rambod के लिए भी ये सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन था, because hany rambod ऐसे कोच लेते जो कि उनके साथ होल प्रेप करते, ऑफ सीजन का प्रेप भी एंड ऑन सीजन का प्रेप भी। तो अभी उनके पास खाली 13 टू 14 वीक्स थे एंड Chris bumstead का उनको जो कट डाउन का प्रेप था वो कराना था। तो डेफिनेटली उनके सामने बहुत बड़े चैलेंजेस थे ताकि वो Chris bumstead के बॉडी को जान ले, उनके साथ बातचीत करे, उनके पहले के प्रोटोकॉल्स को जाने, उसके बाद खुद के प्रोटोकॉल्स अप्लाई करें एंड किस तरीके से उनकी बॉडी रिजल्ट देती है, ये सारी चीज़ें जानना उनके लिए टफ था। बट उन्होंने ये डिसीजन लिया एंड अभी वो साथ में वर्कआउट कर रहे हैं। उसने hany rambod को चूज किया, इसके पीछे का सबसे इंपॉर्टेंट रीजन क्रिस का था वो है कि mindset and mental health. Definitely आपका माइंडसेट एंड मेंटल हेल्थ किस तरीके से रहती है ड्यूरिंग योर कंपटीशन सबसे बड़ा मैटर करता है, बिकॉज आफ्टर ऑल अगर आप माइंडसेट आपका पॉजिटिव है, आपका माइंडसेट अगर कॉन्फिडेंट है, देन डेफिनेटली आपके फिजिक में उसके हिसाब से चेंजेस दिखेंगे एंड आपकी फिजिकल ग्रोथ भी अच्छी होगी। तो ये सारी टेक्निक्स के बारे में Chris bumstead ने hany rambod के साथ बात की थी, तब उन्होंने डिसाइड किया था कि वो hany rambod के साथ कोचिंग करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने से पहले मैंने रिसर्च किया था जिससे मैं मुझे समझ आया कि दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड किया था कि म्यूचुअल वैल्यू, बिकॉज आपको पता है Chris bumstead अभी इस टाइम के वर्ल्ड के सबसे बेस्ट एथलीट है, बेस्ट बॉडी बिल्डर है क्लासिक फिजिक के, एंड hany rambod वर्ल्ड के सबसे बेस्ट कोच है, बिकॉज उनके नाम पे 21 ओलंपिया टाइटल्स है, ओलंपिया विनर्स है।
तो डेफिनेटली Chris bumstead ने सोचा होगा कि अपने पास बेस्ट कोच होगा एंड बेस्ट कोच भी एक प्राउड होता है अगर उसके पास ऑलरेडी एक जो चैंपियन विनर होता है ओलंपिया में वो उसके पास ट्रेन करने आता है। तो ये जो उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी, मुझे लगता है कि ये बहुत हार्ड हिट कर गई, बिकॉज दोनों ही बहुत बड़े पोटेंशियल वाले इंसान है बॉडी बिल्डिंग में। एंड डेफिनेटली अगर Chris bumstead का पोटेंशियल देखोगे तो तीन साल लगातार पीक करना स्टेज पे इस कोई आसान बात नहीं है। उसके बाद hany rambod तो आपको पता है जीतेंगे नहीं ये वो खुद से नहीं बता सकते, बट डेफिनेटली टॉप थ्री में रहेंगे एंड टॉप नॉच कंडीशन उनके एथलीट जरूर लाएंगे, ये उनकी तरफ से हमेशा से गारंटी रहती है। Third reason is training protocol. तो डेफिनेटली Chris bumstead को ज़्यादा कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं थी, बिकॉज जो कुछ चेंजेस करने थे उन्होंने एक दो साल में बहुत बड़े मैसिव एंड नोटिसेबल चेंजेस करे अपने फिजिक में। जैसे उनके पास जो फ्रेम है उनको मेंटेन करना है फ्रेम एंड फिजिक में और ज़्यादा थोड़ा सा थ्री डी नेस लाना है, ऐसा मुझे लगता है। एंड थ्री डी नेस लाने में जो कोच माहिर है, मुझे लगता है hany rambod is expert bringing three D shape, because जैसे कि जे कटलर ने 2008 में ओलंपिया हारा था एंड उसके बाद 2009 का जो उन्होंने प्रेप किया था वो hany rambod के साथ किया था एंड hany rambod ने उनके फिजिक पे overall round muscle balance and three D ness लाया था। तो डेफिनेटली अगर Chris bumstead के शोल्डर्स थोड़े बहुत थ्री डी होते हैं, उसके बाद ओवरऑल बॉडी में राउंडनेस आता है, देन डेफिनेटली आप सोचो कि उनके फ्रेम की वजह से वो इल्यूजन करेंगे वो अलग बात है, एंड उसके बाद राउंड मसल बैलेंस से इल्यूजन करेंगे वो अलग बात है। बिकॉज आपको पता है कि जब आप hany rambod के साथ ट्रेन करो तो डेफिनेटली आपको एक चीज़ की तो चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं, वो है कि थ्री डी नेस। तो अगर स्टेज पे थ्री डी नेस आता है एंड डेफिनेटली कंडीशन लाने में तो Chris bumstead जाने जाते ही इज एक्सपर्ट. तो मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा एक कॉम्बो होने वाला है, अच्छा कॉम्बो होने वाला है, अच्छा एक यूनियन होने वाला है ओलंपिया में। एंड डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चेंजेस Chris bumstead के फिजिक में इस टाइम दिखे एंड वो हर टाइम की तरह पीक करें एंड अपना फोर्थ टाइटल ले ले। सो दोस्तों मेंटल हेल्थ एंड माइंडसेट, उसके बाद आता है ट्रेनिंग प्रोटोकॉल एंड उसके बाद आता है म्यूचुअल वैल्यू। ये सबसे तीन बड़े इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके वजह से Chris bumstead and hany rambod अभी टुगेदरली बॉडी बिल्डिंग में अपनी जर्नी कर रहे हैं एंड मुझे लगता है कि बहुत सक्सेसफुल जर्नी होने वाली है। तो इसके बाद अगर फोर्थ फैक्टर भी आएगा तो डेफिनेटली कंपाउंड का सिलेक्शन तो आएगा, बिकॉज कंपाउंड के बेसिस पे भी जो चेंजेस आते हैं बॉडी में हर टाइम अलग आते हैं, बिकॉज वो isn valier के साथ ट्रेन कर रहे थे तो डेफिनेटली isn valier को उनको बॉडी अच्छी पता थी। और डेफिनेटली अभी देखने लायक होगा कि hany rambod उनके बॉडी में क्या इंट्रोड्यूस करते हैं एंड कैसे चेंजेस एंड कैसा बॉडी उनकी रिएक्ट करती है। तो दोस्तों ये सबसे तीन बड़े रीजन थे जिसके बारे में मैंने रिसर्च किया था। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी guys, then don't forget to subscribe to my YouTube channel. And उसके बाद गाइस अगर आपको कोई पॉइंट पता है और देन आप comment सेक्शन में बता सकते हो। Thank you so much for watching it and don't forget to like.